अभी जो घटना हुई है वो बहुत हरदय विदारक है और पीड़ा दायक है मगर अफसोस की बात है कि जिनके उपर इसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए थी उनकी आखों में एक आसू तो छोड़िये उनके माते पर शिकन भी नज़र नहीं आई स्रीमान जी से विनमर अन्रोध है कि इस प्रकार के बड़े बड़े यूपी एस्सी के कोचिंग संस्थान जो विद्यारतियों का जीवन दाओं पर लगाकर अवैद जगहों पर कख्षाओं को संचालित कर रहे हैं इन पर कड़ी कारवाई की जाए यह 26 जून का है इसके अथेंटिक डाटा नहीं दे पाए कि सीवर्स की सलज की सफाई के लिए उन्होंने क्या काम किया है जिसकी वज़े से इस प्रकार की घटाएं ना हो मानी सभापदी महोदै आज मैं बहुत भारी मन से इस विशे के उपर अपना विचार रखने के लिए आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ एक इस विशे में महत्पूर बात यह है कि इस विशे पे सभी तरफ से एक समान कंसर्ण उभर कर सामने आ रहा है इस सदन में हम इस विशे पे चर्चा कर रहे हैं दूसरे सदन में भी इस विशे पे कारे स्थगन प्रस्ताव के नोटिस हैं जिसमें कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से भी हैं और इस सदन में आम आदमी पार्टी की प्रतनी दिकी तरफ से भी यह विशे लाया गया है ये दर्शाता है कि ये विशे कितना व्यापक और कितनी समवेदना की दरकार रखता है सवापदी महोदय दिल्ली भारत की राजधानी है यहाँ पर लोग अपने जीवन की और राष्ट के सेवा की अनेक आकांग्शाओं को लेकर आते हैं पिछले कुछ वर्षों में हमने देखा कि सिर्फ जीवन यापन के लिए नहीं नए अवसरों की तलाश में ही नहीं बलकि कोचिंग की माध्यम से नए कैरियर की तैयारी के लिए भी भारी संख्या में छात्र आने शुरू हुए उलेकरी बात ये है कि इसके लिए जो कोचिंग संस्थाएं थी उनको जिस प्रकार की व्यवस्था सुनिशित करनी चाहिए थी वैसा होता दिखाई नहीं पड़ा उससे अधिक संवेदंशील बात ये है कि सरकार को जिस गंभीरता और सतरकता के साथ उस पर नजर रखनी पड़ती थी पढ़नी चाहिए थी वो भी नहीं हुआ अभी जो घटना हुई है वो बहुत हरदय विदारक है और पीड़ा दायक है कि एक सहलाब आया जो तीन बच्चों को के जीवन को बहा के ले गया उनके परिवार की आशाओं और आकांशाओं को बढ़ा के ले गया मगर अफसोस की बात है कि जिनके ऊपर इसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए थी उनकी आखों में एक आशू तो छोड़िये उनके माते पर शिकन भी नज़र नहीं आई बजाए इसके कि वो नाना प्रकार से चीजों में इस चीज में अपना बचाओ और मैं कहूं कि कुछ हद तक निरलजजटा के साथ राजनीती करते हुए नज़र आए मैं आपकी बात शब्दों आपस लेता हूँ मैं कहूंगा पूरी तरीके से लापरवाही के साथ और अनुचित भावना के साथ अपना विचार या यूं कहूं फ्रम फैलाते हुए नज़र आए अब यहां पर बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर यह घटना अचानक हो गई होती तो हमें मान सकते थे कि सरकार अनायास इन चीजों को समझ नहीं पाई मैं सदन के समक्ष विशय आपके माध्यम से रखना चाता हूँ कि इस विशय पे सम्मंदित छात्रों के द्वारा अनेक कंप्लेंट्स की गई और उन कंप्लेंट्स के रिमाइंडर भी किये गए जिसमें एक कंप्लेंट 26 जुलाई को एक छात्र के द्वारा की गई है जिसम मैं पूरी वो नहीं पढ़ रहा हूँ अंत में वो कहता है कि श्रीमान जी से विनमर अन्रोध है कि इस प्रकार के बड़े-बड़े UPSC के कोचिंग संस्थान जो विद्यारतियों का जीवन दाओं पर लगाकर अवैद जगहों पर कक्षाओं को संचालित कर रहे हैं इन पर कड़ी कारवाई की जाए यह 26 जून का है यह अप्लिकेशन कहां दी गई यह अप्लिकेशन एंसीटी देली को रिसीब की गई है मिनिस्ट्री डिपार्ट्मेंट ऑफ ग्रिवियांस डिस्क्रिप्शन में पूट इपकर देंगे आप फ्लोर पे रखता हूँ और उसमें रि फिर वो रिमाइंडर देता सर प्लीज टेक एक्शन दे इशू ऑफ इस्टूडेंट सेफ्टी इस देर मगर इसके बावजूद सरकार के कान पर जू नहीं रेंगती है और इतनी बड़ी खटना अंजाम जाए अब एक और एक और मैं विशे धान देना चाहता हूँ इसी ब देता है यानि यह कारवाई चल रही है वो एनोसी की कौपी भी मैं आपके समक्ष रख सकता हूँ और एनोसी में बेस्मेंट को स्टोरेज के लिए दिखाये गया है अब यदि वो फायर डिपार्टमेंट ने नोसी दी है और स्टोरेज के लिए दिया है तो क्या बगएर इ लिहार कारणों के मार्जम से लिया गया है तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये अपने आप में एक लापरवाही नहीं बल्कि ये एक प्रकार का एक आपराधिक करते है एक प्रकार की क्रिमिनल लेगलिजेंस है जिसमें जानते बूस्ते बच्चों को उस हद तक उनके जीवन को खत्रे में डालने के तक ले जाया गया और मुझे अधिक वेदना इसलिए होती है सभापती महदे कि दिल्ली में मातर कुछ दिन पहले पीने के पानी की किल्लत थी और उससे लोगों की जान जहमत में थी आहाँ सीवर के पानी से जान हलकान है आप सोचिये कि जो लोग इतने लंबे समय से हुकूमत कर रहे हैं और पहले कहते थे हमारे पास ये नहीं है हमारे पास वो नहीं है आज तो M.C.D. भी आपके पास है सरकार भी आपके पास है और जो कहते थे कि नई राजनीती लाएंगे वो नई राजनीती कितनी खतरनाक साबित हो रही है और लोगों की जान कैसी हलकान किये हुए है और उसके बावजूद उनकी तरफ से सिर्फ सियासी बयान है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है मैं ये भी कहना चाहता हूँ महोदे अभी हम लोग जुलाई के महीने में छे महीने बाद जाड़े का दौर शुरू होगा सांस लेने की भी तकलीफ होगी यानि पानी का विशे हो जमना की सफाई का विशे हो या सांस हवा की सफाई का विशे हो सारी बातों पे सिर्फ बाते होती रही है और समय के अनुसार ये अपना स्टैंड समय समय पर चेंज करते रहें यहाँ पर मैं एक और बात बताना चाहता हूँ यदि किसी वेक्टी के साथ कोई हाथसा हो जाए मान लिजए उन बच्चों के साथ यह सिती हुई आप अस्पताल ले जाना चाहें तो मैं बताना चाहूंगा कि ये मीडिया में रिपोर्ट अवेलिबुल है कि हाई कोट ने इस पे टिपणी की है कि बहुत कम एक से मानिये सदर्शे ये गंबीर विशे है जज्मेंट की कोफी आपके पास है उसकी परतिली प्रक्षनी पड़ेगी क्योंकि मीडिया में कुछ भी आजाए उसको आधार मत मनाईए जर हाई कोट ने इस बारे में बहुत असंतुष्ट इवेक्ट की है कि जितनी हाई कोट ने इस बिशे को लेकर बहुत असंतुष्ट इवेक्ट की है कि जितनी प्रकार की आबादी है उसकी तुलना में अस्पताल में सीटी स्कैन की मशीने बहुत कम हैं ये वेल नोन फैक्ट है पब्लिक डोमेन और इतना ही नहीं मैं तो कॉंग्रेस के प्रदेश अद्यक्ष का बयान कोट करना चाहूंगा जिसमें उन्होंने कहा था कि 32 अस्पतालों में से 68 ऐसे हैं जहां पर ऑपेशन थीटर कामी नहीं कर रहा है ये कॉंग्रेस के प्रदेश अद्यक्ष का बयान अर्थात ये मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ लोगों की जान के प्रती लापरवाही का विशे की सीमा तक है और उस सीमा पर चलते हुए ये इस्तितियां इस प्रकार की आती है कि नोटिसेज चात्रों के द्वारा है आगाह जन्ता के द्वारा किया जा रहा है परंतु उसके बावसूद हमारी दिल्ली की सरकार इस विशे में किसी भी प्रकार का कोई प्रभावी कारवाई नहीं कर रही आज मैं आपके माद्यम से पूछना चाहता हूँ कि दिल्ली सरकार के PWD डिपार्टमेंट और MCD को क्योंकि इसमें जो मुख्य कारण रहा सफाई नहीं की गई सीवर में स्लिटिंग की सफाई नहीं की गई जिसकी वज़े से सीवर का पानी बैक फायर किया और मात्र दो तीन मिनट के अंदर पूरा का पूरा बैसमेंट जिस तरीके से भर गया इसमें दो तीन पक्षें पहला बैसमेंट पे काम करने की परमीशन किस डिपार्टमेंट ने दी दूसरा यदि वो परमीशन दी गई क्या उसके बाद कोई इंस्पेक्शन नहीं हुआ तीसरा कि यदि उसके उपर कोई शिकायत की गई तो उसके उपर कोई कारवाई की गई नहीं और चौथा आस पास के सीवरों की जो स्लिट सलज थी उसकी सफाई की गई या नहीं इस बारे में जानकारी या सदन जानने की आवशक्ता रखता है क्योंकि इन चारों चीजों ने मिलकर उन तीन बच्चों की जान के साथ खिलवार किया है मगर अफसोस की बात ये है कि हमारी सरकार दिल्ली की जो यतना परचार करती है कि हमने ये किया हमने वो किया मगर आज तक वो अथेंटिक डाटा नहीं दे पाए कि सीवर्स की सलज की सफाई के लिए उन्होंने क्या काम किया है जिसकी वज़े से इस प्रकार की घटाएं ना हो जब से वो सरकार में आए है ये एक वेल लोन फैक्ट है कि जल बोर्ड का घाटा 74,000 करोड रुपए हो गया है यानि एक तरफ आपके संस्थान निरंतर घाटे में जाते चले जा रहे है दूसी तरफ उसमें भरस्टाचार के आरोप लगते चले जा रहे है तीसी तरफ शिकायते आती चली जा रही है और इसके बावजूद भी उनके उपर किसी प्रकार कोई प्रभाव नजर नहीं आ रहा है इसलिए यह आवशक्ता है कि सदन इस विशे के उपर बहुत गंभीरता से विचार करें हम यह भी आपके संग्यान में रखना चाहते हैं कि इन चीजों के उपर कोई कारवाई न करते हुए भी सरकार की चीजों पर कारवाई कर रही है हम यह बात पूछना चाहते हैं कि इस विशे के विभागी मंत्री मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता विभागी मंत्री हो या सरकार की तरफ से हो क्या उन्होंने किसी प्रकार का तथ्यात्मक आकड़ा सरकार के द्वारा जंता के सामने रखा है नहीं रखा है उन्होंने आकर सिर्फ बयान बाजी की है ये दर्शाता है कि उनका उद्देश वास्विक्ता क्योंकि वास्विक्ता तो वो मेरे विचार से सवापधी महोदै सामने रखने की स्थिती में ही नहीं है और उन्होंने इस विशय पे कितना मद में व्य किया है मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ कि सीवर की सफाईयों को लेकर उन्होंने कितना व्य किया जबकि यह बात लोगों की जनकारी में उपलब्द है कि दूसरी चीज़ों पर बहुत व्या किया है एडवर्टीजमेंट के उपर 2012-13 में जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो 13 14 क्रोड रुपे व्या होता था अब 586 क्रोड रुपे व्या है मैं पूछना चाहता हूं कि बिल्टिंज के कंस्रक्शन के उपर जाच के उपर, सीवर के उपर कितना उन्होंने व्या किया है 2021 में सर उसी पे बात कह रहा हूं हम बिल्कुल जानना चाहते है सरकार को ये जनता को जानने का हक है कि यदि 50 गुना अधि खर्चा हुआ है परचार में तो कितना गुना खर्चा हुआ है, सीवर का सथाई में कितना गुना खर्चा हुआ है इन चीजों के समझ्या कने दाग एक सेकिड सुनिए नतिंग फील गॉण रिखर संजे संजे नतिंग फील गॉण रिखर मोज कि तालीक क्रवदँ जाने जाने खर्ण वन सेकिंड, नितिंग विल रिकॉर्ड, प्लीज, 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 सद्दिन के नेता जी, दोनों तरफ, चुलिए, मैं सद्दुशियों से कहुंगा, ये अत्यंत गंभीर मुद्दा है, इस पर जब विज्यापन की बात आई, तो आप और रम सब रोज देखते हैं, तरशे आता है, जो अपने सपने को साकार करना चाहता है, नमबर दो, मैं सद्दुशियों को से आगरे करूँगा, इस पर सुझाव दीजिए, सिमित दायरा है कोचिंग का, जह आवशेक्ता इस भारत को स्किल की है, स्किलिंग के लिए इतना कुछ हो रहा है, कोचिंग एक सिमित दारे में सबी को उस भी डाल रहे हैं, यह कैसा साइलो हो गया है, जो गैस चेमबर से कम नहीं है, तो आज के दिन सद्दुशियों को इस और ध्यान देना चाहिए, और आगे के मार्ग दिशन की बात करने चाहिए, यह गटना दुखद है, पर इस गटना, जो लोग तीन गए हैं, उनकी आत्मा को संतुशनी मिलेगी, एदिगरी सदन में हम सुझाओ देंगे, कि हमारे देश के नवयकों को कितने मोके हैं, किन-किन जगर मोके हैं, मापको एक बदाताता हूं, जब मैं इस्रो गया, महाश्चरी चिकित रह गया, वह कोई I.I.T. कर नहीं था कोई I.I.M. कर नहीं था, सब गाओं के थे, गाओं की स्कूल के पड़े वे थे, यह दिगर हम डी साइलों नहीं करेंगे, समश्या होगी, तो सुझान सुझी, make constructive suggestions, also Sir, मैंने ये विशे के संदर में ही कहा है, क्योंकि समस्या जल निकासी के कारण हुई, जल निकासी के लिए जो PWD, MCD और जल बोट जुम्मेदार है, यदि वो हजारों करोड के घाटे में जा रहा है, तो सरकार निरंतर उस सीथ पे ध्यान न दे कर, जहां जल निकासी की चास गुनाधी खर्च किया गया, और दूसी तरफ वो कर्जे में दबता चला गया, उदर कोई ध्यान नहीं दिया गया जल बोल्ट के लिए, इसलिए मैंने यह तथे आपके संग्यान में रख़ा, यहां पे मैं यह भी कहना चाहूंगा, मैं विश्यांतर में नहीं जाना परती है, हमारे सम्मानी सदसे को, तो वो यहां करा सामने रख दें, कि कितना खर्चा उन्होंने उस कंस्रक्शन पे किया था, और कितना उन्होंने खर्चा इस कंस्रक्शन पे किया है, तो मेरे विचार से जनता के सामने दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा, यह बा लोगों कि जान की कीमत के बारे में बहुत हलके तरीके से सोचा जाता है और किसी दूसरे अधियों को इस बात के उपर बहुत आपती हो इन्होंने कई और मदों में कई कई गुने खर्चा बढ़ाया है 2012-13 में वर्क बोर्ड को 1.25 करोड उपए देते थे अब 71 करोड उपए दे रहे हैं वहाँ 70 गुना बढ़ा दिया है मगर मैं पूछना चाहता हूँ कि इन चीजों की सफाई के लिए कंस्रक्शन के लिए कितना गुना पैसा बढ़ाया है इस बारे में जानकरी दें ये दर्शाता है कि जाच हो धन का अवंटन हो उसके उपर निगरानी रखनी हो या उसके उपर बयान देना हो किसी भी प्रकार की कोई समवेदना नजर नहीं आती है और फिर मैं यह भी कहना चाहूँगा कि इतनी बड़ी घटना हो गई मगर दिल्ली के माननी मुख्यमंत्री जो विशेश परिस्थितियों में विशेश इस्थिति में हैं उनकी तरफ से कोई इस प्रकार का सबस्टेंट्टिव बयान आया ही नहीं और एक कम समवेदना वेक्त करते एक जाच इंक्वाइरी सेट अप करते वो ये कहते ये बयान देते जो कह रहे थे कि मैं तो वहां से बैटकर दिल्ली के लोगों के लिए सदैव मेरा दिल धड़क रहा है मैं तो दिल्ली के लोगों के बारे मैं ही सोसता रहता हूँ इतनी बड़ी घटना हो गई और उनकी सोच की कोई ये जलक हमें दिखाई नहीं पड़ी उल्टा मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन घटनाओं के साथ इधर दिल्ली के साथ जो मैंने का 26 जून से लेके कई शिकायतों से लेके आज तक कि ये हो रहा था परंट जवाब में कोई तथ्यात्मक जवाब नहीं दिये जा रहे थे सिर्फ ये जानकारियां दी जा रही थी कि उनका वजन हलका हो रहा है मुझे लगता है कि अगर उन्होंने अपने कामों पे ध्यान दिया होता तो मैं उनके अच्छे स्वास की कामना करता हूँ कि वो स्वस्त रहे परंट तुम्हे कहना चाहता हूँ यहां वजन हलका होने का विशे नहीं है यहां किरदार हलका होने का विशे है और जिस प्रकार का आचरण हम आद्मी पार्टी ने दिखाया है वो निश्यत रूप से उनके आचरण के और उनकी सरकार के परफॉर्मेंस पे बिल्कुल महोदे उस पे चर्चा हो रही है देखे चो इसमें कौन सी बात है महोदे अगर महोदे मैं आप के मार्गम से कहना चाहता हूँ सुदांशुजी, मेरे विश्यर दोके सब्सक्रय करा चर्चा है सुदांशुजी निचयत प्रतियो रही है करे च्रचाह कहा हूँ को आप आप चर्चाह आप का चर्चाह मैं आपके माध्यम से और भी बात इस पर्ष्ट करना चाहता हूं यहीं विशे बोला है और यहीं विशे बोला है और यहीं विशे बोला है जिनको लेकर इनको आपती है मैं आपके माध्यम से यह बात पूरे देश के सामने रखना चाहता हूं कि उनके सरकारी मंत्री आके जिनका काम सरकार के कारीयों के बारे में टिपनी देना है वो आकर वजन हलका होने की बात करते थे यद या बात मैंने आज या दिला दी कि उन्होंने अपने कामों पे ध्यान दिया होता तो ये इस्थिती नहीं होती तो उनको इस बात पे आपत्ती हो रही है तो यहां पर मैं एक और बात भी कहना चाहता हूँ दुखी मन से मगर ये भी बताते हुए कि सिर्फ बाते करने से काम नहीं होता है काम से कम कारे करने चाहिए गंभीरता से करने चाहिए उसके बाद मैं दो तीन अपने मन के सुझाओ भी वेक करूंगा वो उनके लिए कहना चाऊंगा कि चंद बाते करना और मुतमई होना नहीं अच्छा सियासत आखरी दम तक सभी को आजमाती है बहुत गल्ती की गुंजाइश नहीं होती सियासत में जरा किर्दार हलका हो कहानी डूब जाती है तो जो आपने किया है वो दिल्ली की जनता की अपेक्षाओं को और जो जिस आधार पर आपको लाए गया था उसको दूर करने काम किया आप मैं इनोंने कहा सुझाओ तो मैं बहुत साफ कहना चाहता हूँ जितने गुने पैसे आपने जितना ध्यान आपने परचार परसार पर वर्क बोर्ड के विस्तार पर दिया है आप उसकी बजाए ध्यान हटाईए और दिल्ली के सीवरों को साफ करने के लिए धनावंटित करिए दूसरा सुझाओ ये है कि कोचिंगों के उपर आप सारे कोचिंग संस्थानों के बारे में एक सूची लीजिए और उस सूची को लेकर या सुनिशित करिए कि उन्होंने जो जो चीजे की हैं वो अपने मानकों का पालंग कर रहे हैं या नहीं और मैं आपके माद्यम से यह अभी अनुरोत करना चाहूंगा कि क्रपया हमारे माननी सदत से सदन के पटल के उपर क्या इस विशय पर कोई अथेंटिक डॉकुमेंट रख सकते हैं कि अब तक यानि इस घटना होने से पहले तक क्या उनकी सरकार ने किसी भी प्रकार का कोई भी कारवाई बगएर जाच के अथवा जाच के करके दिखाई है क्या यदि नहीं की है तो मैं उनसे अनुरोथ करूँगा कि अब इस घटना के संग्यान लेकर क्रपया सकती के साथ पहले ये तै करें कि कितने कोचिंग संस्थान है वो वास्विक्ता में जितने उनको परिमिस्विल लिमिट है उसमें वो छात्रों की संख करके दिन फायर हजाट भी हो सकता था तो ये बात हम इनसे बहुत इसपष्ट कहना चाहेंगे कि इन बातों के विशय में गंबीरता ले और अंत में इन्होंने का सुझाओ तो एक और सुझाओ भी देना चाहूंगा कि इनसे विनम्र निवेदन है कि सरकार चलाईए सरकार क मंतरी आकर सरकार के कारियों के बारे में विचार दें आकर सिर्फ राजनितिक बयानवाजी आरोप प्रत्यारोप न करें क्योंकि अभी तक का इनका स्टाइल ये रहा है कि कि किसी भी घटना के उपर वास्त्विक अर्थों में सरकार की तरफ से जो जवाब मिलना चाहिए वो जवाब देने की बजाए सियासी बयानवाजी होती है तो मैं अन्त में सिर्व ये कहते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूँ कि ये घटना बहुत धर्दै विदारक है और इस घटना के बारे में जैसी सम्वेदन शीलता की अपेक्षा दिल्ली सरकार से थी वो नह पीना हो सके